हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरि साहू Abhipsa Education For excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। आप जो है बिल्कुल ज़बरदस्त और मजे से क्या पढ़ रहे थे भाई, अच्छा चैप्टर और बहुत ही अच्छा कौन सा चैप्टर भाई हम बात कर रहे थे कक्षा दसवीं विज्ञान का ज़बरदस्त टॉपिक कौन सा भाई, चैप्टर नंबर आपका 15 का जो यूनिट 7 का है, कौन सा तीन चार अंक वाले प्रश्न के बारे में बात कर रहे थे, जो कि है जीवों के क्या भाई आनुवंशिकी के बारे में है ना, आनुवंशिकी जनकों से संतानों तक के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। आज जो है हम डिस्कस करेंगे मेनली रूप से तीन से चार अंक वाला जो प्रश्न है उसका कुछ बच गया था जो कि पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे भाई। और जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो एक क्वेश्चन बच गया था उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, जो आएगा ही आएगा एग्जाम में, बस हमें उसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी लेना है और आपको ये बिल्कुल जान के रखना है कि ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, लिखना कैसे है, उस पर चर्चा करेंगे भाई। तो चलो देखते हैं भाई आज का क्या है। तो हम बेसिकली हम बता रहे हैं क्या कि ये आनुवंशिकी के बारे में किसने बताया था हमें, हमें मेन रूप से सबसे ज़्यादा अगर कोई है इसके बारे में बताने वाला तो वो कौन है भाई, हमें बताया था ग्रेगर जॉन मेंडल सर ने बताया था, जो कि मटर का एग्जाम्पल लेके बताए थे और बहुत ही अच्छे तरह से एक्सप्लेनेशन दिए थे और जिसके बारे में हमने चर्चा कर रखा था भाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल इसको देख के चलना है और बिल्कुल याद करके चलना है भाई, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। अब आज हम बात कर रहे थे किसके बारे में, आज हम बात कर रहे थे क्या, एक और क्वेश्चन, आनुवंशिकी का अध्ययन हमें फसल उत्पादन को बढ़ाने के लिए कैसे मदद कर सकता है, ये क्वेश्चन है, इसके बारे में हमें जानना है भाई। तो बताइए, जैसा कि मैं डिस्कस किया था लेक्चर जो पिछले में, क्या कि जैसे लंबे पौधे और बौने पौधे, तो लंबे पौधे का जो क्या होता था, जो क्रॉस होता था, संकरण होता था, उससे क्या पता चला था हमें कि मैं जो है हाइब्रिड बना सकता हूँ, मतलब मैं जो है अच्छा क्वालिटी वाला, उत्तम क्वालिटी वाला क्या बना सकता हूँ, एक पौधा बना सकता हूँ। तो वही पौधा का निर्माण तो फसल में होता है क्या, तो मैं क्या कर सकता हूँ। अब बात आती है तिल, दलहन, इन सब की खेती होती है, तो क्यों ना मैं उसमें अच्छे से रासायनिक फसल करते साथ ही साथ सब चीज़ प्रोडक्शन करते साथ साथ मैं बहुत सारे क्या उसमें दवाई भी डालूँ, साथ ही साथ क्या करूँ उनके जो बीज है उन, उसको मैं हाइब्रिड लूँ, मतलब जो संकरित रहे, जो लंबे पौधे के लिए यूज़ होता है उसको ले लूँ, तो ये बात बन सकती है ना। वो बात बनेगी तब पता चलेगा सर कि आनुवंशिकी के अध्ययन में हमें फसल के उत्पादन में भी हमें क्या कर सकते हैं भाई, हम जो है उसके लिए फसल के जो उत्पादन कर रहे हैं उसमें क्या कर सकते हैं, प्रोडक्शन में बढ़ावा दे सकते हैं और अच्छे उत्तम क्वालिटी के क्या कर सकते हैं भाई, हम घरेलू यूज़ के लिए जो यूज़ होने वाले क्या है आपके तिलहन, दलहन, जितना भी दाल वाल से लेकर हर चीज़ जो निर्माण होता है, चावल में भी अच्छा उत्तम क्वालिटी के हम निर्माण कर सकते हैं। कब, जब हम हाइब्रिड वाला, जो क्रॉस वाला, जो क्या करते हैं उत्तम क्वालिटी के हम क्या यूज़ करेंगे, केमिकल, और इस सब के बाद एक संकरित अवस्था में जो प्राप्त होने वाले पौधे हैं जो क्रॉस करके प्राप्त होता है और जो जो है मेंडल सर के द्वारा जो निर्माण किया गया था, जैसा क्या किया था भाई, उन्होंने रिसर्च किया था, उस हिसाब से जैसे चले तो हमें हाइब्रिड रूप में हमें प्राप्त हो जाएगा फसल भाई। ठीक है, यहाँ तक की बात समझ में आई तो इसका आंसर हो जाएगा, समझ में आएगा कैसे लिखना है आपको समझ में आया बच्चों। ये जो है बिल्कुल आपके दो से तीन, जो तीन से चार नंबर के जो प्रश्न है, जो अंक के क्वेश्चन है, उसके लिए ये सफिशिएंट है। आपको अच्छे से ओरली इसको लिखना है, इंपॉर्टेंट में से एक है ये। हालांकि आया नहीं था, लेकिन ये भी है कभी कभी आ भी जाता है, और कुछ ऐसा है कि प्री बोर्ड में पूछ दिया जाता है, पूछा भी गया होगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में से एक है जो कि 2023 में अगर पूछ दिया तो, है ना। यहाँ तक की बात समझ में आई, क्लियर हुआ। आगे बढ़े और देखते हैं और कुछ क्वेश्चन क्या है भाई। मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया को सचित्र समझाइए। ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, 2022 में, 20 में, 17 में पूछा गया था। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर, इसके बारे में बताना है तो मैंने बात की था गुणसूत्र के बारे में। 23 गुणसूत्र होती है जो कि क्या होती है भाई, जोड़ों में रहती है, ये तो बात हुआ था, ये तो पूरा आपको पता ही था। एक्स, एक्स गुणसूत्र, वाई और एक्स गुणसूत्र। अब ये मेन रूप से किसमें होता है सर, इस पर चर्चा करते हैं। अब ये चर्चा करेंगे हमें क्या पता चलता है भाई, मनुष्य के लिंग निर्धारण में एक जोड़ी कारकों से होता है, जैसे मादा में एक्स एक्स और नर में एक्स वाई होता है। मतलब भाई देखो भाई, मैं क्या बोल रहा हूं, गुणसूत्र के बारे में बात हो रहा है जब, तो एक्स और एक्स जो है किसमें होता है भाई, मादा, मादा बोले तो क्या, फीमेल में, है ना, फीमेल में एक्स एक्स गुणसूत्र रहता है, और नर में क्या रहता है भाई गुणसूत्र का बताओ, एक्स और वाई। अब बता दूं यहां पर ये जो दिख रहा है आपका एक्स एक्स, ये जो है नर में मादा में रहता है, ठीक है सर। नर में चेंजेस क्या दिख रहा है, ये वाई का, ये वाई जो दिख रहा है ये जो है कहीं ना कहीं इसी पर डिपेंड करता है कि जो संतान होने वाला है, जो बच्चा पैदा होने वाला है, वो क्या डबल एक्स वाली बनेगी या फिर एक्स वाई वाला बनेगा, या फिर मतलब बोलूं साफ साफ शब्दों में कि लड़का होगा या लड़की होगा, ये डिसाइड करता है। वाई जो गुणसूत्र फैक्टर है वही काम आता है। तो इस पर चर्चा करते हैं। और ये निर्धारण जो है, लिंग निर्धारण का जो है प्रोसेस है, वो जो कहीं ना कहीं डिपेंड करता है नर की जो वाई गुणसूत्र रहता है उस पर चर्चा करेंगे, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि हम क्या बात कर रहे थे। हाँ देखो, अब मनुष्य की बात करें, अब शुक्राणुओं और अंडाणुओं में गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है। जब माता का अंडा तथा पिता का शुक्राणु परस्पर मिलते हैं तब युग्मनज बनता है, मतलब गैमेट होता है, जिसमें गुणसूत्रों की संख्या दोगुनी हो जाती है। फिर से द्विगुणित संख्या हो, हो जाती है, जिससे संतति बनती है, जिसका लिंग इस पर निर्भर करता है कि उसमें दोनों एक्स है या एक एक्स है और वाई। जैसा कि मैं अभी बताया कि जब वो क्या होता है भाई, मनुष्य, मतलब मनुष्य में क्या होता है, दो, दो भागों बांट सकते हो मनुष्य को, एक होता है मेल, एक होता है फीमेल। फिर अब ये निषेचन की प्रक्रिया होगी, जाहिर सी बात है। जब हमें रिप्रोडक्शन क्या बोलता है भाई कि मनुष्य जो है अपने समान जीव उत्पन्न करने के लिए, अपने समान बच्चे पैदा करने के लिए क्या करता है भाई, निषेचन करता है। अब ये निषेचन होता है, रिप्रोडक्शन होता है। अब उसके लिए दो फैक्टर काम करता है, क्या? स्पर्म शुक्राणु और एक होता है क्या? अंडाणु। औरत फीमेल मैं बात करूँ तो अंडाणु का बात करूंगा और मेल पुरुष की बात करूंगा तो मैं बात करूंगा शुक्राणु का। अब जन जब दोनों क्या होता है भाई आपस में इंटरेक्ट होता है, जब दोनों आपस में मिलता है तो हमें क्या पता चलता है सर कि अब बेबी बोर्न होने वाले, बेबी पैदा होने वाले। अब उसका लिंग क्या होगा, उसका जेंडर क्या होगा, इसके बारे में जब क्वेश्चन उठा तो हमें पता चलता है कि इसके पीछे फैक्टर काम करता है गुणसूत्र का। और गुणसूत्र के में मुझे पता चला कि जोड़े में होता है सर, एक्स और एक्स जोड़ा होता है जो कि मादा के बॉडी में रहता है, फीमेल के बॉडी में रहता है, और एक्स और वाई जो रहता है वो रहता है मेल के बॉडी में। अब ये मेल के बॉडी में है और ये फीमेल के बॉडी में है, ये जो दोनों आपस में जब शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिलता है तब जाकर रिएक्ट होने के बाद जो बनने वाला जो प्रोडक्ट है या फिर बनने वाला जो बेबी है वो जो मेल होगा या फीमेल, उसके लिए फैक्टर काम करता है किसका, जो पुरुष का जो वाई गुणसूत्र है वो कहीं ना कहीं कारक बन जाता है। जब वो क्या होता है भाई, जब आपस में इंटरेक्ट होता है तब पता चलता है सर कि ये जो है कैसे पुरुष का ये जो युग्मक गैमेट होता है तो एक्स और वाई गुणसूत्र और उनका एक्स गुणसूत्र, किसका, फीमेल का, है ना। अब ये दोनों मिलकर या तो एक्स एक्स बनाएगा या तो फिर एक्स वाई। अगर एक्स एक्स बन रहा है मतलब ये बोल सकता हूँ सर कि जो होने वाले बेबी है वो क्या होगा भाई, वो क्या होगा, स्त्री या फिर फीमेल होगी, ठीक है। लेकिन जब एक्स और वाई हो जाए तो इससे भी पता चलता है सर कि गुणसूत्र वाई जो है कुछ चेंजेस ला रहा है और चेंजेस ला के क्या बन रहा है भाई, वो बन रहा है क्या, पुरुष। समझ में आया बात, मतलब वाई होगा। जब वाई गुणसूत्र मिल जाता है इस कारण से जेंडर चेंज हो रहा है, नहीं तो फिर देखिए यहाँ पर एक्स एक्स आ रहा है, मतलब क्या, स्त्री पैदा हो रही है, मतलब बच्चे ही जो है वो क्या है, बेबी जो पैदा हो रही है वो क्या है, लड़की हो रही है। कब, जब एक्स एक्स गुणसूत्र यूज हो। लेकिन जब एक्स और वाई हो जाए, और जो कि कब होता है भाई, देखो एक्स और वाई, मैं यहाँ पर बात करूं एक्स और वाई गुणसूत्र होता है मेल के पास, एक्स और एक्स होता है फीमेल के पास। अब ये देखो इधर से मैं यूज कर रहा हूँ एक एक्स एक वाई है। अब ये जो कैसे एक्स वाई बढ़ रहा है, कैसे देखो ये वाई और एक्स आपस में मिलकर एक्स वाई बना दिया, ये एक्स और ये एक्स आपस में मिलकर एक्स एक्स बन गया। तो मैंने बार बार बोला है भाई कि एक्स एक्स होता है मतलब ये होता है स्त्री बनता है। तो जब यहाँ से लिया गया था, कहाँ से, फीमेल से ही आया था एक्स गुणसूत्र, मेल से आया था एक्स गुणसूत्र, दोनों मिला तब बन गया फीमेल। अब मेल से आया था वाई और फीमेल से आया था क्या, एक्स ही आया था, तो वाई और एक्स मिलकर क्या बना भाई, एक्स वाई बन गया। और जब भी एक्स वाई बना मतलब ये समझ जाओ सर कि लिंग जो है बदल जाएगा, जेंडर बदल जाएगा। और जेंडर बदलने के बाद मुझे क्या मिलता है भाई, एक्स वाई गुणसूत्र देखने पर मुझे पता चलता है सर कि ये जो बनने वाला क्या है भाई बेबी, वो क्या होगा, पुरुष होगा। यहाँ तक की बात समझ में आई, बहुत ही ईजी भाई, बहुत ही ज़्यादा सरल है। बस आपको याद रखना है कि क्या प्रोसेस क्या होता है, युग्मक कहलाता है, युग्मनज कहलाता है, और संतति जो बनते हैं ये प्रोसेस जो है कैसे हो रहा है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसका क्या चीज़ याद रखना था सर कि जो गुणसूत्र है वो फैक्टर कौन है जो काम कर रहा है। तो यार क्या समझ में आया, जो वाई गुणसूत्र मिल रहा है। अब ये, अब देखो, अब आप बोलोगे कि सर ये हो रहा है तो प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे सोचे, तो देखना कई ऐसे पेरेंट्स होते हैं जिनके कंटिन्यू तीन बेबी होती है जो कि फीमेल रहता है, मतलब लड़की पैदा होते हैं तीन, उसके बाद चौथा नंबर क्या आ रहा है तो लड़का पैदा हो रहा है। ये क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है भाई? तीन जो कंटिन्यू बेबी हो रहा है, मतलब बिल्कुल वहां पर कौन सा क्रोमोसोम गुणसूत्र यूज हुआ है, कौन सा गुणसूत्र यूज हुआ है, एक्स और एक्स यूज हुआ होगा, है ना, मेल का एक्स और फीमेल का एक्स कंटिन्यू तीन बार चला होगा सर, तब जाके जो बेबी पैदा होने वाला है वो क्या आ रहा है, एक्स वाई, तब जाके ये क्या हो गया, लड़का हुआ। इससे पहले जो तीनों था वो क्या था भाई, लड़की थी। बात समझ में आया? यहाँ तक समझ में आया बच्चों? तो ये गुणसूत्र क्या होता है ये पूरा आपको क्लियर हो गया होगा और इसमें कुछ ज़्यादा समझाने वाली बात नहीं थी, बहुत ही सरल है भाई। और ये आपको दे दे रहा है आपका बिल्कुल तीन जो आपका तीन चार नंबर का जो क्वेश्चन के लिए आप लगे हुए थे वो आपको प्राप्त हो गया। ठीक, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच गया था जिसका हमने डिस्कशन कर लिया भाई। अब ये क्या चीज़ समझ में आया सर कि अगर दोनों एक्स है तो मादा बनती है और एक जो एक वाई है और एक एक्स है वो गुणसूत्र वाले युग्मनों से नर बनता है। यहाँ तक तो बात समझ में आ गया था सर। चित्र से स्पष्ट हो गया कि नर व मादा बनने की संभावना हर जोड़े के लिए 50% है, है ना। कभी या तो लड़का होगा कभी लड़की होगा, इसके सिवाय कुछ ऑप्शन ही नहीं है, है ना। ठीक है, यानी व्यक्ति का लिंग नर या मादा होना पूर्णतः एक संयोग की बात है जो कि किसी को भी नहीं पता होता। हालांकि ये सब कुछ चेक कराया इलीगल है तो हॉस्पिटल में जाकर आप चेक भी नहीं करा सकते, क्योंकि क्या होता है भाई, ज़रूरी हमारे भारत में या फिर कहीं बात करूं, हमारे भारत में स्पेशली ज़्यादा होता था, जब भी सोनोग्राफी या फिर कुछ भी टेक्निक्स यूज़ करके पता चलता था कि अगर पेट में जो पड़ रहा है बच्चा वो अगर गर्ल्स है या फिर गर्ल है तो क्या करते थे, उनको पहले से ही मौत दे देते थे या फिर ये बोलूँ कि बच्चे को गिरा दिया जाता था। क्यों? क्योंकि बहुत लोगों की मानसिकता थी कि लड़की हमें नहीं चाहिए। तो इससे क्या होता था, लड़कियों की दर जो है धीरे धीरे कम होने लगी। लेकिन हमें संतुलन बना कर रखना ब्रह्मांड को, तो लड़की भी जितनी जरूरी है उतना ही लड़का भी जरूरत है, लड़कों की भी जितनी जरूरत है उतना लड़की की जरूरत है। तो ये सब जो टेक्निक है उसको सर जो सरकार द्वारा वो सबको हटा दिया गया और बोलते हैं, बोला गया है कि जन्म से पूर्व किसी भी, किसी भी मेल या फिर फीमेल जो है जानने के लिए ये कोई भी अस्पताल या फिर हॉस्पिटल जो है नियम के तहत नहीं चल सकता, उसको क्या करना भाई, पूर्णतः बंद किया जाएगा। ठीक है, तो ये सब की बातें आप तो पता ही होगा, बेसिक जानकारी थी, है ना। तो ये समझ में आया बच्चों, इसके लिए माँ मा, माता और पिता जिम्मेदार नहीं है। ये बात कौन जानता है भाई, गुणसूत्र जानता है, और गुणसूत्र में क्या होता है वो संयोग की बात है। तभी तो बोल देते हैं भाई कि भगवान ने हमारे क्या किया भाई, हमें लड़का पैदा हुआ और लड़की पैदा हुआ, तो भगवान ने हमें दिया है, गॉड गिफ्टेड है, ऐसा बोला जाता है। ठीक, यहाँ तक की बात समझ में आई। अब मिलते हैं भाई हम नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि जबरदस्त हम बात करेंगे किसके बारे में, हम बात करेंगे जबरदस्त टॉपिक जैविक प्रक्रिया प्रक्रियाएं के बारे में, और जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और छः नंबर क्वेश्चन उसमें आने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। होप मुझे ये है आप लोग से कि आप लोग का पढ़ाई बहुत ही अच्छा तरीके से चल रहा होगा और जितना क्वेश्चंस कराए हमने वो तो आप कर ही रहे होंगे, साथ ही साथ रिवीजन भी अच्छे रिवीजन पर जोर दे रहे होंगे। और जितना मैं आपको पिछले लेक्चर देख के आए होंगे तो मैंने आपको टाइम टेबल के लेके लेके थोड़ा बहुत बताया था कि दो घंटा आपको बिल्कुल रिवीजन देना है करके, बिल्कुल रिवीजन करिए, क्योंकि हर नया कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद आप पुराने कॉन्सेप्ट भूलते जाएंगे अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो। टाइम कम बचा हुआ है तो इसके लिए आप बिल्कुल हमारे मिशन सीरीज में जुड़िए और साथ में रिवीजन भी करते रहिए। आज के लिए इतना ही करते हैं भाई, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।